Hello class eleventh students, sets के थर्ड एक्सरसाइज के फिफ्थ क्वेश्चन को हम लोग आज के वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन है write the following as intervals. यहाँ पे हमें एक सेट गिवन है, इसे हमें इंटरवल के फॉर्म में लिखना है। तो बहुत ईजी होता है, बहुत हलवा होता है, ठीक है, बता रहा हूँ। पहला वाला पार्ट क्या है? पहला वाला पार्ट है x belongs to R, sorry x x such that x belongs to R minus four से बड़ा है एक्स और छोटा है या फिर इक्वल है सिक्स के, ठीक है। हमें अगर इंटरवल में कन्वर्ट करना है तो बस इतने पोर्शन से मतलब होना चाहिए, ठीक है। तो मैं लिखूँगा माइनस फोर कॉमा लगाऊंगा, सिक्स लिखूँगा और यहाँ पे क्लोज ब्रैकेट लगाऊंगा। अब आप कह रहे होंगे ये कैसे पता चलेगा कि यहाँ ओपन लगाना है या क्लोज लगाना है। अब ध्यान से देखिए, माइनस फोर के साइड यहाँ पे नीचे इक्वल का साइन नहीं बना है, इसमें इक्वल का साइन बना है। तो जिसमें इक्वल का साइन बना होगा उधर क्लोज ब्रैकेट आएगा, जिसमें इक्वल का साइन नहीं बना होगा उधर ओपन ब्रैकेट आएगा, है ना। तो माइनस फोर के साइड देखिए नीचे इक्वल का साइन नहीं है, इसलिए ओपन ब्रैकेट आएगा। यहाँ पे देखिए नीचे इक्वल का साइन है, इसलिए क्लोज ब्रैकेट आएगा। हो गया इंटरवल में कन्वर्ट। सेकंड वाला करते हैं, इससे और अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। सेकंड वाला क्या है? सेकंड वाला है x, x belongs to R, ठीक है, माइनस ट्वेल्व से एक्स बड़ा है और माइनस टेन से छोटा है, ठीक है। इसका आंसर होगा माइनस ट्वेल्व से लेके माइनस टेन तक, दोनों साइड ओपन इंटरवल आएगा, इधर भी ओपन और इधर भी ओपन। क्यों आएगा? देखिए ध्यान से, माइनस ट्वेल्व के साइड जो इनइक्वालिटी है उसमें नीचे इक्वल नहीं है, है ना, सिर्फ और सिर्फ लेस देन है, इक्वल नहीं है इसलिए ओपन ब्रैकेट आएगा। अब ध्यान से देखिए इधर भी इक्वल नहीं है तो इसलिए इधर भी ओपन आया है। अगर यहाँ नीचे इक्वल का साइन होता तो यहाँ पे ऐसे क्लोज का साइन आता, क्लोज ब्रैकेट का आता, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अब थर्ड वाला कर लेते हैं, थर्ड वाला भी इजी है, है ना। थर्ड वाला क्या है? थर्ड वाला है x, x belongs to R, ठीक है, जीरो से बड़ा या इक्वल एक्स के और सेवन से छोटा, ठीक है। तो इसका होगा ओपन, सॉरी क्लोज जीरो से सेवन ओपन तक, ठीक है। क्यों ज़ीरो पे मैंने क्लोज ब्रैकेट लगाया है? क्योंकि यहाँ पे देखिए नीचे इक्वल का साइन है और सेवन पे नीचे इक्वल का साइन नहीं है इसलिए ओपन इंटरवल लगा है, सिंपल, ठीक है। तो जिधर इक्वल का साइन नहीं होगा उधर ओपन लगेगा और जिधर इक्वल का साइन होगा उधर क्लोज लगेगा। लास्ट वाला कर लेते हैं और काम ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। लास्ट वाला क्या है? फोर्थ वाला, फोर्थ वाला है x, x belongs to R, ठीक है, थ्री से बड़ा या इक्वल एक्स के और फोर से छोटा, ठीक है। अब आप देख सकते हैं इस वाले पार्ट में दोनों के नीचे इक्वल का साइन है, यानी दोनों साइड इस बार क्लोज आएगा। मैं पहले क्लोज और क्लोज लगा ले रहा हूँ, यहाँ पे थ्री लिख दे रहा हूँ, इधर फोर लिख दे रहा हूँ, काम हो गया, ठीक है। यही हमारा आंसर है। आपको मैं एक होमवर्क दे दे रहा हूँ, ठीक है, आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। अगर आपको ये टॉपिक समझ में आ गया है तो इसको कन्वर्ट करिएगा इंटरवल के फॉर्म में, ठीक है। वन बाई टू से इक्वल या उससे बड़ा, less than equal to one by वन, ठीक है। इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।